हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ UPSC IAS topper 2020 Shubham Kumar की कहानी और उन्होंने किस तरीके से तैयारी की, क्या मटेरियल यूज़ किया, क्या उनकी स्ट्रैटेजी थी, क्या एटीट्यूड थे। तो शुभम कुमार की पूरी story with study strategy and study plan ये आपको इस वीडियो में मिलेगा। इस वीडियो को पूरा देखिए और आप बहुत ज़्यादा मोटिवेट तो होंगे ही, खास में आपको प्रैक्टिकल चीज़ें पता चलेंगी कि हमें तैयारी कैसे करनी है। तो शुभम कुमार की चाइल्डहुड से लेकर उनकी एजुकेशन, उन्होंने क्या-क्या स्ट्रैटेजीज अपनाए, क्या-क्या, किस तरीके से करंट अफेयर्स पढ़ा, किस तरीके से मेंस के लिए पढ़ा, किस तरह से इंटरव्यू के लिए पढ़ा, वो सब जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो मैं हूं Anupma Chandra, ex civil services officer और यूपीएससी एक्सपर्ट। तो आप मेरे वीडियो को पूरा देखिए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। शुभम कुमार का सफ़र शुरू होता है बिहार के कटिहार ज़िले के कुम्हारी नाम के एक छोटे से कस्बे से। उन्होंने छोटी जगह से होते हुए भी यूपीएससी को न सिर्फ क्रैक किया बल्कि उसमें टॉप रैंक लाई। अब शुभम कुमार एक मध्यम वर्गीय जॉइंट फैमिली से संबंध रखते हैं। उनके पिता ग्रामीण बैंक में मैनेजर हैं और उनकी माताजी होम मेकर हैं। वो तीन भाई बहनों में सबसे छोटे हैं। शुभम कुमार के पेरेंट्स बताते हैं कि वो बचपन से ही आईएएस बनना चाहते थे और उन्होंने उस लक्ष्य को कभी नहीं छोड़ा। उन्हें बचपन से पढ़ाई में भी बहुत ज़्यादा रुचि थी। जब सिक्स क्लास के एडमिशन के लिए स्कूल में शुभम का इंटरव्यू हुआ और उनसे पूछा गया कि तुम बड़े होकर क्या बनना चाहते हो, तो मानिए उनका जवाब क्या था, वो आईएएस बनना चाहते थे उस उम्र से। इसके साथ ही उन्होंने अपने स्कूल से जुड़ी एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी शेयर करी जिससे उनके एटीट्यूड्स का पता चलता है। एक बार शुभम के मैथमेटिक्स टीचर ने किसी क्वेश्चन को गलत समझाया था और जब शुभम ने इसको पॉइंट आउट किया तो मास्टर जी खुश नहीं हुए थे। इससे शुभम को बड़ी ठेस लगी और उन्होंने स्कूल बदलने का निर्णय ले लिया और माता-पिता ने उनका समर्थन किया था। उन्होंने उस स्कूल से हटकर दूसरे स्कूल में पढ़ाई की और सिक्स से टेंथ तक वहाँ नहीं पढ़े। शुभम ने चिन्मय विद्यालय बोकारो से ट्वेल्थ किया है 2014 में। शुभम ने tenth twelfth PCM science side से किया और उसके बाद ग्रेजुएशन देश के सबसे रेप्यूटेड इंजीनियरिंग कॉलेजों में से एक आईआईटी बॉम्बे से सिविल इंजीनियरिंग में बीटेक किया है। यूपीएससी ऑल इंडिया रैंक 1 पाने वाले शुभम कुमार के इस निर्णय से हमें पता चलता है कि वो बचपन से ही अपने लक्ष्य के प्रति गंभीर थे और इसको अचीव करने तक कोई भी गलती नहीं करना चाहते थे। इसके साथ ही शुभम बताते हैं कि एक बार उनके पिताजी ने किसी परिचित की आर्थिक सहायता की थी। कुछ समय बाद जब वो परिचित धनराशि को वापस करने आए हुए थे तब उनके पिताजी ने उसको लेने से अस्वीकार कर दिया था, क्योंकि उनके पिताजी के अनुसार हेल्प करना उनका कर्तव्य था। इस घटना ने शुभम को लोगों की सहायता करने का बहुत इम्पॉर्टेंट लेसन दिया।
और खुद शुभम के अनुसार वो आईएएस बनने के बाद ग्रामीण बैकग्राउंड के लोगों की बेहतरी के लिए काम करना चाहते हैं। देश के ग्रामीणों के लिए रोजगार इत्यादि का गांव में ही सृजन करना और गरीबी को दूर करना उनका प्रमुख उद्देश्य है। शुभम को आईआईटी बॉम्बे से पढ़ाई करने के बाद विदेश में अच्छे से अच्छा पद और पैकेज मिल रहा था, लेकिन उन्होंने अपने गांव, देश की सेवा करने के लिए अपने जो बाहर जाने के सपने थे उनको त्याग करने में जरा सी भी हिचक नहीं दिखा। इससे पता चलता है इंसान का कैरेक्टर क्या है, स्ट्रैटेजी क्या थी यूपीएससी टॉपर की, ये सभी जानना चाहते हैं। तो शुभम कुमार की स्ट्रैटेजी पे हमने काफ़ी रिसर्च करी और ये हम आपके लिए लेकर आए हैं। करंट अफेयर्स के लिए शुभम कुमार की क्या स्ट्रैटेजी थी? शुभम कहते हैं कि करंट अफेयर्स के लिए उन्होंने न्यूज़पेपर रीडिंग पर ज़्यादा ध्यान दिया था, यानी कि वो न्यूज़पेपर पर ज़्यादा डिपेंडेंट थे। साथ ही साथ वो हैंडी समरी नोट्स प्रिपेयर करते थे जो वो रेगुलर इंटरवल्स पर बार-बार रिवाइज करते थे। इसमें उन्होंने graphs, rivers, events in the news, syllabus के व्यू पॉइंट से जो इम्पोर्टेंट इवेंट्स हैं उनको इंक्लूड किया हुआ था। और वो कहते हैं कि रिवीजन और टाइमली रिवीजन एक बहुत बड़ी चीज़ है जिससे कि आप अपने स्कोर्स इंप्रूव कर सकते हैं। अब आते हैं कि उनकी मेंस आंसर राइटिंग की स्ट्रैटेजी क्या थी। शुभम कुमार ने बहुत लिमिटेड रिसोर्सेज यानी कि बुक्स वगैरह से पढ़ाई करी थी। उनका मानना था कि बहुत ज़्यादा मटेरियल जमा करने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। वो हर रोज़ के लिए एक study plan प्रिपेयर किया करते थे और उसको 60 टू 80% पूरा करने का पूरा पूरा प्रयास करते थे। अगर आपको study plan चाहिए तो आपको link डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ साथ उन्होंने इंटरनेट पर भी सिलेबस के टॉपिक्स की रिसर्च की थी। इस तरह से वो संबंधित टॉपिक पर सटीक एग्जाम्पल भी दिया करते थे। उन्होंने करंट अफेयर्स के लिए जो नोट्स प्रिपेयर किए थे उनकी हेल्प से ही आंसर राइटिंग के लिए वैल्यू एडिशन यानी कि अपने आंसर में एग्जाम्पल्स, करंट एग्जाम्पल्स देना, ये इंक्लूड किया था। अब आते हैं कि उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट क्यों चुना था, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि वो इंजीनियरिंग उन्होंने करी हुई है, लेकिन पहले अटेम्प्ट में उन्होंने सिविल इंजीनियरिंग अपना ऑप्शनल रखा था। लेकिन जब उनको पहले अटेम्प्ट में सक्सेस नहीं मिली तो वो इस बात को समझ गए कि चाहे वो विषय उनकी ग्रेजुएशन का विषय है, लेकिन यूपीएससी एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए हेल्पफुल नहीं है, और इसीलिए फिर उन्होंने अपने नेक्स्ट अटेम्प्ट में अपना सब्जेक्ट ही चेंज कर लिया। इसके साथ ही उन्होंने सही ऑप्शनल को चुनने के लिए एक थोड़ी रिसर्च करी, प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स को एनालाइज किया और समझने की कोशिश की कि क्या वो उनके रुचि के अनुसार हैं या नहीं।
ये सारी रिसर्च करने के बाद शुभम ने एंथ्रोपोलॉजी को ऑप्शनल चुना और इसमें उन्होंने बहुत अच्छा स्कोर भी किया। तो याद रखिए कि ग्रेजुएशन वाला सब्जेक्ट ही आप लें ज़रूरी नहीं है। मैंने भी इकोनॉमिक्स में ग्रेजुएट होने के बावजूद साइकोलॉजी से एग्ज़ाम दिया। अब आते हैं शुभम की interview strategy पर। उन्होंने सेल्फ मेड नोट्स के साथ साथ मॉक इंटरव्यूज अटेंड किए, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और जब पहली बार में उनका सिलेक्शन नहीं हुआ था, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि उन्होंने फिर क्या किया, लोग हिम्मत हार जाते हैं। तो सबसे पहले जब 2018 में ग्रेजुएशन पूरा करने के साथ ही उन्होंने यूपीएससी आईएएस का एग्ज़ाम दिया था। इस एग्ज़ाम में वो प्रीलिम्स को भी क्लियर नहीं कर पाए थे, लेकिन उन्होंने गिव अप नहीं किया। तो होपलेस होने के बजाय उन्होंने अपनी स्ट्रैटेजी को इम्प्रूव किया और मन में एक बात बिठाई कि इस बार वो ऐसे तैयारी करेंगे जैसे कि ये उनका लास्ट अटेम्प्ट हो, उतनी सीरियसनेस के साथ। In his own words, he believed in his goal. Most importantly, he believed in himself. उनको अपने ऊपर बहुत ज़्यादा यकीन था। अब उन्होंने जब नेक्स्ट अटेम्प्ट दिया तो उन्होंने अपने टाइम टेबल को रिलीजियसली फॉलो किया, रिसोर्सेज को लिमिटेड रखा, यानी कि बहुत ज़्यादा मटेरियल नहीं जमा किया, जितना जमा किया उसको बहुत तरीके से कंप्लीट किया और क्वालिटी स्टडी पर फोकस किया। बजाय ये देखने के कि 14 घंटे पढ़ रही हैं 16 घंटे, उन्होंने 45 मिनट पढ़ाई की और फिर 10 मिनट का ब्रेक लिया। इस तरह से एक फोकस्ड वे में पढ़ाई करने से उनको बहुत फ़ायदा हुआ इस अटेम्प्ट में। और वो अपने परिवार के साथ हर रोज़ टच में रहे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक इमोशनल सपोर्ट चाहिए होता है। और ये स्ट्रैटेजी चेंजेस करने के साथ ही उन्होंने ऑल इंडिया रैंक 1 हासिल कर ली। आप भी इस तरह की स्ट्रैटेजी बना सकते हैं और टॉप कर सकते हैं। आप याद रखिए कि हर एक कैंडिडेट एक सा होता है और कोई भी टॉप कर सकता है अगर उसकी स्ट्रैटेजी अच्छी हो। आप चाहे बेहतरीन इंस्टीट्यूट यानी आईआईटी आईआईएम से भी पढ़े हों तो भी आप प्रीलिम्स में डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं, जैसे कि शुभम फर्स्ट अटेम्प्ट में हुए थे। और आप कहीं और से ऑर्डिनरी जगह से पढ़े हो तो भी आप टॉप कर सकते हैं। याद रखो, एक कैंडिडेट को अपनी सफलता या असफलता को खुद ही एनालाइज करना होता है और निराशा की परिस्थिति में स्वयं को खुद ही मोटिवेट भी करना पड़ता है, क्योंकि रास्ते कभी बंद नहीं होते। एक दरवाज़ा बंद होता है तो और कोई खुलता है। आप सोचो कि अगर वो पहली बार में ही सिलेक्ट हो जाते तो हो सकता है टॉप रैंक नहीं आती। इसलिए ये मत सोचो कि असफलता हुई है तो अब हम आगे क्या करेंगे, आगे आप, आप कुछ और अच्छा भी कर सकते हैं। इस तरह UPSC topper all India rank 1 Shubham Kumar की सक्सेस स्टोरी बिना स्वामी विवेकानंद द्वारा दिए गए इस मंत्र को याद किए पूरी नहीं होती। और यही एक एटीट्यूड, यही एक मंत्र यूपीएससी कैंडिडेट या किसी भी एग्जाम के कैंडिडेट के लिए सफल होने का मंत्र है।
उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। मैं श्योर हूं कि शुभम कुमार की इस स्टोरी से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। जब कुछ ठाना है तो उसको गिव अप मत करो, वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उस ड्रीम को पूरा करो, चाहे जितनी बार आपको असफलता से सीख कर सफलता की ओर बढ़ना पड़े। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो वो भी आप कमेंट्स में बता सकते हैं। यूपीएससी के बारे में अगर आप कुछ भी जानना चाहते हैं तो मैं जवाब दूंगी। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।